इसे बहुत बड़ा व्रोद करते हैं कंगना रनोत का किसान प्रदर्शन को लेकर दिया बयान विवात का कारण बन गया है लिसमे उन्होंने कहा था कि किसानों का दुरूत प्रदर्शन दीश्ट में बांगलादेश जैसे संकट का कारण बन सकता है जिसके बाद किसान नेताओं की तीखी प्रतिक्रियाएं देखने को मिली जिसमें न केवल उन्होंने कंगना के दियेस बयान पर नाराज की जताई बलकि वे अब बीजेपी सांसर्थ कंगना रनोत के खिलाब विरोध प्रदर्शन करनी पंजाब की सड़कों पर उतर गए हैं इस बीज पंजाब के अमरिटसर से ये तस्वीरे आई जहां किसान संगर्श समिती में कंगना रनोत का पुतला फुका और उनकी टिपडियों को लेकर नारेबासी की किसान कंगना के बयान के साथ साथ उनकी अपकमिंग फिल्म इमर्जन्सी को लेकर भी विरोध जटा रहे हैं और हिंदू वΐचारे में पाँड़ पाना चाहती हैं जीैब सिखकॉम को अत्वाधि दिखाना चाहती है हम इस बाद का इसए बहुत बड़ा व्रोध करते हैं कि ये कृषे पृस्क को बजाना चाहते हैं जगना जप्तियास किMusik कृतक बढ़ो तिरे को पता लगे आज सीक त्यास ना होता सिक ना होता तू कंगना नहीं थी हो ना तुमने कंगना खान होना था तुमने कंगना खान होना था लेको जिस कौम ने इतनी बड़ी करबानियां दी देश अजाद होने में उस कौम को आज आतिकवादी बता रही हो मौवादी बता रही इसका पुतला जिलाया उसको आप मालुम पड़ा है कभी देश 2014 म अजाद हुआ है जाबके देश 14 में अजाद हुआ इनन्य सेधाली में माना जाता है पर पंजाब के लोगों के लिए आप ये जाद आशे लोगों को आतंगवादी बता कर वहां के रोके रखा हुआ है जब के कसान पूरे बारत का त्यास देखा जाए उसमें कम से कम 90% से ज़्यादा जो कुर्बानी दी है वो पंजाब के इस खिते ने दी है इस दर्ती ने इतना लूब हाया है कि पंजाब बारत को अजादी कर दिना है कंगनार नावत को चार दिन एक्षन करके सोचती है कि मैंने जादी लिए ऐसे जादी नहीं मिलती खुट देना पड़ता है हमारी जहां मात आए हमारी बैना एं हमारे बड़े-बड़े बजुर्गों ने यहां बड़ा बड़ा खूंड का नधियां बहाई हैं तब ही यहां बेजादी मिली है हम जे चाहते हैं कि कंगनार नाउत को स्थीफा देना चाहिए ऐसे जो ऐसे लोगों को बांटकार लोगों को तोड़ कर राजनिती करना चाहते हैं इनको कभी भी एलेक्शन में खड़ा नहीं होना देने चाहिए आम भारतवाशियों को भी किसाना अंदोलन पर आई कंगना की टिपड़ी पर गुस्सा जाहिर करते हुए शिरोमडी अकाली दल प्रमुक सिम्रंजीत सिंग मान ने 29 अगस्त को एक विवादत बयान दे डाला था जिसमें उर्हुली पत्रकारों सी बात करती हुए कहा था कंगना रनोट को रेप का तजुर्बा है प्रमुक को कैसे तजर्बा है तजर्बा जैसे होता है आप अगर साइकल चलाते हैं तो साइकल चलाने का तजर्बा नहीं होता है तो उनको रेप का तजर्बा है अग्रा नावट करेंगे तो नाम लिए कि भारे सरकार ने उनको को देशों में नरवादी आओं सब्सक्राइब तो आतंकवाद के आरोप हैं वो इंडिया के अंदर बार के मुल्च में ने आप सकते जनाब आप यह मानते हैं कि वह आतंकवाद से तही नहीं ने बिल्कुर ने उनकों पर कोई मकातबा नहीं चला और अगर मार ना होता है तो अधालत का हुकम चाहिए हुकम के बगेर आप कम गिंदी को नहीं मार सकते नाँ आदेवासियों नों पहे के कि यह नकसलाइट है इनको मार दो यह ऐसा कनून नहीं है शिरोमडी अकाली दल प्रमुक सिम्रंजीत सिंग मान की इस विवादासपट टिपड़ी के बाद कंगना ने एक्स पर पलटवार किया उन्होंने लिखा ऐसा लगता है कि देश बलातकार को तुछ समझना कभी बंद नहीं करेगा आज इस वरिष्ट नेता ने रेप होने की तुलना साइकल चलाने से कर दी इसमें कोई आश्यत नहीं कि मनरंजन के लिए महिलाओं के खिलाफ बलातकार और हिंजा इस पित्र सत्तात्मक राश्ट्र के मानस में इतनी गहराई तक जड़ी जमा चुकी है कि इसका इस्तिमाल किसी महिला को चड़ाने या उसका मजाग उड़ाने के लिए किया जाता है भले ही वो एक हाई प्रोफाइल फिल्म नर्माता या राजनितिक के हो हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए